हेलो फ्रेंड्स, मैं dr sushila और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel times of Ayurveda. Friends, आज हम ओरल कैविटी की एक बहुत ही कॉमन डिजीज़ mouth ulcer, मुंह के छाले या जिन्हें stomatitis कहा जाता है और ayurveda में जिसे मुख पाक नाम दिया गया है, के बारे में जानेंगे। तो मुंह के छाले होने के क्या-क्या कारण होते हैं और उनके बारे में बताऊंगी, क्योंकि उसी के आधार पर उनका ट्रीटमेंट किया जाता है। और इसके साथ ही आज मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे, कुछ ऐसी खास ayurveda की मेडिसिन्स की जानकारी दूंगी जिससे आप पुराने से पुराने मुंह के छालों को आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सही और पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो munh ke chhale आपके मुंह के किसी भी पार्ट में हो सकते हैं। ये आपकी जीभ पे हो सकते हैं, आपके तालू पे हो सकते हैं, आपके मसूड़ों पे हो सकते हैं या आपके गाल के अंदर वाले हिस्से पे हो सकते हैं। तो ये जो छाले होते हैं इसके अंदर आपके घाव बन जाता है, अल्सर बन जाता है, जिसके अंदर आपकी जलन हो सकती है, दर्द हो सकता है और ये हल्की सी लालीपन लिए हुए होता है या इसकी वजह से मुंह से बार-बार लार आती रहती है। तो फ्रेंड्स, यदि ये छाले आपके कंटिन्यू बने रहते हैं तो इनकी वजह से आपके बोलने में, खाने में, पीने में समस्या रहती है, आपकी नींद तक डिस्टर्ब हो सकती है और आपकी जो रूटीन लाइफ है वो डिस्टर्ब होने लग जाती है। आप प्रॉपर खाना नहीं ले पाते हैं और डाइट नहीं लेने की वजह से आप में वीकनेस आने लग जाती है या आपकी इम्यूनिटी कम होने लग जाती है। तो इन छालों को सही समय पे इनका सही ट्रीटमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है, वरना आगे चल के ये कई बीमारियों में कन्वर्ट हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अपन ये जानते हैं कि मुंह में होने वाले छालों के क्या कारण होते हैं। कई बार ये लंबे समय तक बने रहते हैं और कई बार ये अपने आप भी ठीक होने लग जाते हैं यदि वो कारणों को आप दूर कर लेते हैं तो। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि ayurveda के अंदर mouth ulcer या मुंह के छालों को मुख पाक नाम दिया गया है और ये आपके शरीर में पित्त दोष बढ़ने के कारण होता है। तो जो लोग पित्त प्रकृति के हैं, यानी जिनके शरीर में ऑलरेडी गर्मी बढ़ी हुई है और वो बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना खाते हैं, मिर्च मसालों का ज़्यादा प्रयोग करते हैं, चाय है, कॉफ़ी है, अल्कोहल का ज़्यादा इंटेक करते हैं, फ्राइड फूड ज़्यादा खाते हैं या अपने खाने को स्किप करते रहते हैं, फास्टिंग या उपवास ज़्यादा रखते हैं, तो उनके munh ke chhale होने का मेन कारण रहता है। और इसके अलावा स्ट्रेस या मानसिक तनाव को भी मुंह के छालों में मेन कारण बताया गया है। तो फ्रेंड्स, इनके साथ साथ मेन कारण होता है आपका डाइजेशन। यदि आपका डाइजेशन प्रॉपर नहीं है, आपका पाचन सही नहीं चल रहा, जिसकी वजह से आप में आईबीएस है, ड्यूडेनल अल्सर है या गैस्ट्राइटिस है या अल्सरेटिव कोलाइटिस है, ऐसी पेट से संबंधित यदि आपकी बीमारियां रहती हैं या आपको कंटिन्यू कॉन्स्टिपेशन रहती है तो भी आपके मुंह में छाले हो सकते हैं। आपको एसिडिटी की समस्या कंटिन्यू रह रही है तो भी आपके मुंह में छाले हो सकते हैं।
और यदि आपका पाचन सही नहीं है तो आप जो भी खाना खाते हैं वो प्रॉपर बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब नहीं होता, आपको उसके न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं मिल पाती और इसके कारण से आपके अंदर आयरन की है, जिंक की है, फोलिक एसिड या कुछ विटामिन्स होती हैं जैसे विटामिन बी ट्वेल्व है, इनकी कमी होने लग जाती है और आपके मुंह में छाले हो सकते हैं। और इन सब चीज़ों की आयरन वगैरह की कमी की वजह से आप में एनीमिया की समस्या होती है तो भी आपके मुंह में छाले हो सकते हैं। तो ये कई कारण हैं munh ke chhale होने के। इसके साथ ही यदि आप ओरल हाइजीन है उसको सही तरीके से मेंटेन नहीं करते, मुंह की साफ़ सफाई का ध्यान नहीं रखते तो मुंह में छाले हो सकते हैं। या कुछ आपके जैसे वायरल है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है तो उसकी वजह से आपने बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक खाई हैं जो आपके गुड बैक्टीरिया को नष्ट कर देते हैं, आपकी इम्यूनिटी कम हो जाती है तो आपके मुंह में छाले हो सकते हैं। या आपकी नींद प्रॉपर नहीं हो पा रही है तो मुंह में छाले हो सकते हैं। या आपके ट्रैवलिंग का जॉब होता है तो भी आपके मुंह में छाले हो सकते हैं। या किसी तरह की इंजरी हुई है या दांतों से संबंधित आपको समस्या होती है, आपने उसके लिए कुछ ट्रीटमेंट लिया है, या दांत की रगड़ लगने की वजह से भी आपके मुंह में छाले हो सकते हैं, या कुछ ऐसी पुरानी बीमारियां होती हैं जिसकी वजह से आपकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा कम हो गई है तो भी आपके मुंह में छाले हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये इतने सारे कारण हैं, इनमें से यदि आप अपने कारण को जान पाते हैं तो आप उस कारण को दूर कीजिए, आपके छाले स्वतः ही ठीक हो जाएंगे। लेकिन कई बार अपन को कारणों का नहीं पता चलता है कि ये किस वजह से बार-बार ये छाले हो रखे हैं, तो उसके लिए अपन को ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। तो आयुर्वेद के अंदर मुख पाक या जो mouth ulcer है उसका दो तरह का ट्रीटमेंट बताया गया है। एक होता है कि लोकल एक्सटर्नल यूज जो आप बाहर से उसको लगाने के लिए लेते हैं, और एक होता है जो आपको स्टमक या पेट में लेके और उन छालों को ठीक किया जाता है। तो सबसे पहले अपन जानते हैं एक्सटर्नल ट्रीटमेंट के बारे में। तो इसके अंदर कुल्ले या जो गार्गल करना होता है वो बहुत ही अच्छी थेरेपी होती है। इसमें आप त्रिफला है, त्रिफला का काढ़ा बना के उसे ठंडा करके मुंह में कुल्ले कर सकते हैं, जिसे आयुर्वेद में गंडूष या कवल नाम दिया गया है। जैसे ऑयल पुलिंग होती है, ऑयल को लेके मुंह में घुमाते हैं, उसी तरीके से इसे करके फिर आप उसको थूक सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसके साथ ही एक टंकण भस्म आती है, टंकण भस्म और सुब्रा यानी फिटकरी को आप तवे के ऊपर एकदम से उसको गर्म करके जब वो फूल जाती है तो पाउडर बनता है, उसे सुब्रा कहा जाता है। तो सुब्रा और टंकण को मिला के भी आप कुल्ले कर सकते हैं, गर्म पानी के अंदर एक चुटकी हल्दी डाल के भी आप उसके गार्गल कर सकते हैं। इसके बाद में आता है लोकल अप्लाई के लिए आप क्या यूज़ में लें। इसके लिए सबसे इफेक्टिव मेडिसिन बताई गई है टंकण भस्म, जो आपको आसानी से किसी भी आयुर्वेद के मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है। उसे लेके उसको एक चुटकी लेके उसको शहद में मिक्स करके आप अपने छालों पे अप्लाई कीजिए। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी है, एनाल्जेसिक और हीलिंग अच्छी पावर होती है और ये आपके छालों को ठीक कर सकती है। और फ्रेंड्स इसके अलावा यदि आपको कुछ भी अवेलेबल नहीं हो रहा है, आप ऐसी कंडीशन में, तो आप घर पे जो देसी गाय का घी है उसे अप्लाई कर सकते हैं, कोकोनट ऑयल को अप्लाई कर सकते हैं, सिंगल शहद को आप अप्लाई कर सकते हैं, तो आपके munh ke chhale ठीक हो सकते हैं। या आप उसमें एक चुटकी हल्दी मिला के भी आप उसको लगाएंगे तो आपके munh ke chhale ठीक होते हैं। तो फ्रेंड्स, अब ये तो था कि छालों के ऊपर लगाने की, इनके साथ साथ आप लेने की भी यदि मेडिसिन साथ में यूज़ में लेंगे तो ये छाले आपके बहुत जल्दी ठीक होंगे। अब इसमें बताया गया कि पित्त दोष बढ़ने के कारण होने वाली बीमारी है, तो इसमें सबसे पहले आपके पित्त दोष को कम करना है। उसके लिए आंवला बहुत अच्छी मेडिसिन का काम करता है। आंवले का पाउडर ले सकते हैं, आंवले का मुरब्बा ले सकते हैं, आंवले की कैंडी ले सकते हैं। और इसके अलावा मुलेठी, मुलेठी को विरेचन बताया गया, यानी यदि आपके कॉन्स्टिपेशन होता है तो ये आपके कॉन्स्टिपेशन को दूर करती है और बढ़े हुए पित्त को भी कम करती है। तो आप खाने से पहले मुलेठी का जो पाउडर है वो एक एक चम्मच है वो आप सुबह शाम ले सकते हैं। इसके अलावा गुलकंद जो आसानी से आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल सकता है या आयुर्वेद के मेडिकल स्टोर से आप प्रवाल युक्त गुलकंद वो आप लाके उसको आप एक एक चम्मच यूज़ में लेंगे तो ये आपके पित्त दोष को कम करती है और आपके छालों को ठीक करने में भी बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके अलावा आयुर्वेद में बहुत सी मेडिसिन आती हैं, जैसे खदिरादि वटी है, उसको यदि आप कंटिन्यू यूज़ में लेते हैं तो वो आपके munh ke chhalon को ठीक करती हैं। लेकिन फ्रेंड्स, इन मेडिसिन्स को लेने के साथ साथ आपको स्पेशली ध्यान रखना है कि आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं रहनी चाहिए। आपके यदि कब्ज़ है तो मेडिसिन्स कोई असर नहीं करेंगे और आपके munh ke chhale भी ठीक नहीं होंगे। तो सबसे पहले आप अपनी कब्ज़ को दूर कीजिए। कॉन्स्टिपेशन के घरेलू नुस्खों से संबंधित वीडियो चैनल पे आ चुका है, तो आप उसको चैनल पे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके अलावा यदि ये सब अपनाने के बाद में बहुत अच्छे खाने पीने की डाइट का पूरा ध्यान रखते हैं, वाटर इनटेक भी आप अच्छा करते हैं, फिर भी यदि आपके छाले ठीक नहीं हो रहे हैं तो आप अपने नज़दीकी आयुर्वेद डॉक्टर को दिखाइए, क्योंकि वो आपकी प्रकृति के अनुसार और छालों के अनुसार आपको ट्रीटमेंट देके उन छालों को ठीक कर सकता है। आयुर्वेद में इसके बारे में बहुत ही डिटेल से बताया गया और इसका बहुत ही इफेक्टिव और अच्छा ट्रीटमेंट भी है। तो ये छालों से संबंधित या mouth ulcer से संबंधित वीडियो की जानकारी आपको कैसी लगी? यदि ये आपको अच्छी लगी तो आप इसे अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब मिलते हैं नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।